नमस्ते मित्रों स्वागत आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल जी के हेलप विद जयार भी पर दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे प्री बीएस्टी से एकजाम 2019 के लिए इंपोर्टेट राजस्तान समाने ग्यान के 50 क्वेस्टनों के बारे में दोस्त जो हमारा टोपिक है वो है राजस्तान के मेत्पुरून परतीक चीन है इन से समंदित 50 क्वेस्टन है दोस्तों आपकी प्रतियोगी प्रिक्षाओं में ये क्वेस्टन पुछे जाते हैं और प्रीबीएस्टी से एकजाम के लिए बहुती इंपोर्टेंट है तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना और अपने मित्रों के साथ सेर भी करना और वीडियो स्टार्ट करते हैं इससे पहले अगर अभी तक आपने यूट्यूब चैनल जीक के हेल्प विद ज्यार भी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक् देखीगा तो स्टार्ट करते हैं आज का फर्स्ट कोस्चन है कि राजस्तान का राज्यवरक्स है तो दोस्तों इसका उतर है खेजडी राजस्तान का राज्यवरक्स है खेजडी यानि कि बी ओप्सन इसका राइट हो जेगा अगला कोस्चन है राजस्तान का राज्यवरक् गा 31 उक्टूबर 1983 को यह भी कोस्टन दोस्तों बहुत बार एक्जाम में पुछ गया है चलते हैं नेस्ट कोस्टन पर अगला कोस्टन है खेजडी व्रक्स राजस्तान के किस बाग में सरवादिक पाया जाता है यानि कि राजस्तान में खेजडी व्रक्स है वो किस बाग में स तो इसका जो सी ओप्स ने वो राइट हो जाएगा अगला कोस्ट ने खेजडी के उपना में तो दोस्तों खेजडी के उपना में राजस्तान का कलप व्रक्स भी से कहते हैं राजस्तान का गोरव भी कहते हैं दोस्तों राजस्तान का गोरव चितोड़कड किल्ले को भी कहते ह है आपको द्याह्यी रखना है कि रख्सों में खेजदी के वर्क्स को भी राजस्तान का गौर्ब केते हैं और इसे थार का कलप भरक्स होजेगा औ gang सब्सक्राइब को भूठी का वरिष्पतिक नाम क्या है यह विठन दोसतों बहुत बार एक्जाम में पुछाई गये तो दोस्तों खेजडी है जो botanical name है वो है prosopis scenario area क्या नाम है prosopis scenario area दोस्तों ये विज्यानी की नाम थोड़ी कठीन होते हैं फिर भी आपको याद करने होंगे क्योंकि यहां से question पूछा जाता है चलते है next question पर अगला question आपके सामने है निमन में से सुमेलित नहीं है तो दोस्तों ये की राजस्तानी बासा में खेजड़ी को क्या केते हैं c मिलो ये right है और सिंधी बासा में खेजड़ी को छोकड़ो केते हैं और कनड़ बासा में जांटी ये गलत है दोस्तों कनड़ बासा आगला question है खेजडी वरक्ष से प्रापत सके हैं किया यानि कि A इसका राइट होझेगा दोस्तो इसकी फली लगती है उन्हें केती हैं सांगरी इस सांगरी की दोस्तों सुका कर सबजी बनाए जाती ये सांगरी अगर पक जाए तो इसे कहते है खोका ये भी आपको द्यार रखना है अगला कॉस्चन है खेजडी वरक्ष की पूजा की जाती है यहनि की कौन से त्योयार पर खेजडी वरक्ष की पूजा की जाती है यह भी कॉस्चन दोस्टो एकजाम में पुझागे तो आपको याद रखना है दसेरा यहनि कि विज्य दस्मी पर खेजडी वरक्ष की पुझा की जाती है दोस्तों वीडियो को लाइक जुडूर कीजिएगा और अपनी मित्रों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा से ज़्यादा सेर करना नौमा कोस्टन है लोग देवता गोगा जी के थान किस वरक्ष के नीचे बने होते हैं तो दोस्तों इसका A option राइट हो ज़्यादा खेजडी वरक्ष ये भी कोस्टन एकजाम में पुझा गया है खेजडली उरक्स के निचे लोग देवता गोगा जी के थाने बने होते हैं दसमा कोस्ट ने खेजडली दिवस 12 स्टमबर को कब से मनाया जाता है सबसे पहले तो आपको ध्यां रखना है कि खेजडली दिवस कमनाया जाता है 12 स्टमबर को और कब से स्टार्ट किया गया तो द ग्यारमा खेजडी व्रक्ष पर 60 पेसे का डार्ग टिकेट कब जारी किया गया था तो दोस्तों खेजडी व्रक्ष पर 60 पेसे का डार्ग टिकेट उनीस सो अठेसी इस भी में जारी किया गया था यानि कि ए ओप्षिन इसका राइट हो जेगा 1988 में खेजडी व्रक्ष पर 60 पेसे का डार्ग टिकेट जारी किया गया था बारमा कोस्चन है खेजडी व्रक्ष को बचाने के लिए ओप्रेशन खेजडा कारेकरम कब सुरू किया गया यह भी कोस्चन दोस्तों एकजाम में पूछा गया है आपको द्यारकने कि ओप्रेशन खेजडा कारेकरम है सन 1921 में सुरू किया गया था यानि कि यह ओप्सिन राइट हो जाएगा दोस्तो जो खेजडी का व्रक्ष है इससे द।क टोर्ष्ट्डबरानामो में कीड़ी का शिखारक किया जा रहा है अगला कोस्चन है टेरलहा खेजडी व्रक्ष को बचाने के लिए मारवाड के सासक अभयसिये के काल में 1730 इस्वी में अम्रता देवी विश्णोई की नित्रतम में कितनी लोगों ने बलिदान दिया था तो दोस्तो दोस्तो इसी गटना को राजस्तान का चिप को अंदलन केती हैं तो आपको याद रखने राजस्तान का चिप को अंदलन तो इस खेज़ली की गटना को ही कहा जाता है अगला कोस्टन है राजस्तान का राज्य पुस्प है तो दोस्तो राजस्तान का राज्य पुस्प है रोड़ा यानि कि इसका बी उप्शन राज्य पुस्प है रोड़ा पंदरमा कोस्टन है राजस्तान का राज्य पुस्प रोड़ा कब गोशित किया गया यानि कि राज्य वरक्स और राजेपुस्प का दर्जा एक दिन दिया गया थै यानि कि 31 उक्टूबर 1983 को नेश्ट क्वस्चन है रोटा के अन्य नाम है तो दोस्तो रोटा को राजस्तान का सागवान भी केते हैं मारवाड का टिक भी केते हैं और राजस्तान की मरूसुबह भी केते हैं के वर कोस्टन पूछ ले जाता है कि मारवाड टिक के नाम से कौन सा वरक्स खेमिस है तो आपको याद एकने है रोडा और इसे राजस्तान का सागवान भी केते हैं राजस्तान की मरूसुबह भी केते ह यानि कि इसका D option right हो जएगा है उकते सभी है अगला कोस्चिन है राजस्तान का राजया पुस पे रोईडा का विग्यानिक नाम क्या है यानि कि बोटेनिकल नेम बताने हैं दोस्तों तो रोईडा है इसका विग्यानिक नाम होता है टिको मेला अंडूलेटा क्या नाम होता है टिको मेला अंडूलेटा यानि कि इसका बी ओप्सन राइट हो जएगा हमने दोस्तों खेजड़ी का जो खेजड़ी है इसका विग्यानिक नाम देखा था वो था प्रोसोफिस सिनेरेरिया यह भी जा रखना है थोड़े खठीन होत पस्चमी राजस्तान में इसरवादय के पाया जाता है यानि कि इसका सी ओप्सन राइट हो जएगा पस्चमी राजस्तान में हिर्मिच रंग रोण का जो फूल होते हैं इसका रंग हर्मिच होते हैं जयाने की हिर्मिक रंग के अंत्रगत छार प्रकार के यंद् natya गाते हैं पिल्ञ के सीरिया नारंगी अगला कोस्ट्न है राज्ये पसू वन्यजीवसरिणी के अंतरगत हैं मतलब राज्य पसु बताने जो कि वन्य जीव स्रेणी के अंतरगत तो दोस्तों इसका उतर हो जाएगा चिंकारा वन्य जीव स्रेणी के अंतरगत राज्य पसु का दर्जा दिया गया तो दोस्तों वन्य जीव स्रेणी के अंतरगत चिंकारा को राज्य पसु का प्रत्योगी प्रिक्षव में पूछ गिया हो दोस्तों छोटा इरन न मुलंती है दोस्तों sandwich क्मिल के नाम क्या थो दोस्तों सब्सक्राइब तो यानि इसका एयोप्षन गजला phresеля दोस्तों समयुक्त में अधिकता से देखने को मिलते कि सिवह में जोदुट में अगला कोस्ट ने चिंकार किस जिले का सुबंकर घृट जो कि ऊंतरगत जो राजस्तबन का राज पश्ुए तो दो कोस्टन इसका ए उप्सन राइट हो जएगा उंठ यानि की पॉस्वादन सृरहिन के अंतरगत तो राजस्तान का राजय पॉस्वाथ है और वन्य जी उपने की श्रेणी के अंतरगत राजस्तान का राजय पॉस्वाथ है चिंकरायद दोस्तों चिंकारा और उंट से समधित मैंने पहले भी एक वीडियो प्लोड किया था अगर आपने वो वाला वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वहाँ पर जाकर उसे जुरूर देखना है दोस्तों क्योंकि जो राजस्तान का राज्य पसू उंट है इन से रिलेटिव प्रतों की प्रिक्षव में क्वेस्टन बहुत पूछे जाते हैं अगला कोस्टन है 25 मां पसू दन स्रेणी के अंतरगत उंट को रज्य पसू का दर्जा कब दिया गया तो दोस्तों उंट को रज्य पसू का दर्जा दिया गया था 30 जून 2014 को यानि कि इसका ए उप्शन राइट होजेगा यानि कि रज्य पसू का दर्जा देने की गोशना ह हुई थी 30 जून 2014 को लेकिन इसकी जो अधिसुचना वह 19 सितंबर 2014 को जरी की गई थे यानि कि 19 सितंबर 2014 को इसकी अधिसुचना जरी हुई थी ये त्यार रखने है अगला कोस्चन है बारत में सरवाधिक उंट किस राजे में पाए जाते हैं तो राजस्तान राजे में बारत में सरवाधिक उंटे पाए जाते हैं और दोस्तों अगर बात करें विश्च्व में सरवाधिक उंट कहां पर पाए जाते हैं तो आपको याद option राइट हो जाएगा कि उंट की कुबड में वसा पाई जाती है जिसके कारण या लंबे समय तक बिना पानी के रह सकते हैं तो आपको जया रखने हैं अगला कोस्चन है उंट पालक जाती है यह भी कोस्चन दोस्तों बहुत बार एकजाम में पूछागे कि उंट पालक जाती कुण सी है रेबारी रेबारी या रही का उंट पालक जाती है इसका ए ओप्शन राइट हो जाएगा 28 मा कोस्चन है उंठो का देवता है तो दोस्तों उंठो का देवता है पापुजी यानि कि इसका ए ओप्शन राइट होजेगा पापुजी को मारवाड में उंठ लाने का स्रिय जाता है तो इसका ए ओप्शन राइट होजेगा उंठो का देवता पापुजी है 28 मा कोस्चन है गोर्बंद क्या है यह भी कोस्चन दोस्तों प्रतियोगी प्रिक्षों में पूछा गया है तो गोर्बंद दोस्तों उंठ के गले का अब उसन है यानि कि इसका ए उप्षन राइट होजेगा नेस्ट कोस्चन है उंठों की देवी कहते हैं तो दोस्तों उंठों की देवी अन्ता देवी को कहते हैं यानि कि इसका ए उप्षन राइट होजेगा दोस्तो उंठों के देवतत्व है पक्पूजी और उंठों की देवी है अन्ता देवी क्योंकि पक्पूजी की फट का वाचन उंठ बिमार होने पर किया जाता है तो आपको ये द्यारीं रखना है तो उप्सन है सम गाम, लाठी गाम, हर्जी गाम, मुलेला गाम, तो दोस्तो केमल सपारी है, वो सम गाम जिसल मेर की परसीद है, यानि कि इसका ए उप्सन राइट हो जाएगा, सम गाम जिसल मेर की केमल सपारी है, वो परसीद है, चलते हैं, नेस्ट कॉस्टन पर अगला कॉस तो दोस्टों की खाल पर सोने चण्दी एवं अन्य दातों से की जाने वाली नकासी क्या गलाती। उस्ताकला यानि कि इसका A option राइट हो जाएगा उस्ताकला कहां की परसीद है बिकानेर की अगला कोस्टन है उस्ताकला कहां की परसीद है तो उस्ताकला परसीद है बिकानेर जिले की यानि कि इसका A option राइट हो जाएगा आपको बता दिया कि उंटों की खाल पर सोने चांदी एवं अन्य दातूं से की जाने वाले नकासी उस्ताकला कहलाती है और उस्ताकला भीकाइनर जिले की परसीद है 36. उंट की कुर्बानी के लिए परसीद मेल है मुबारक मेल जो की उंट की कुर्बानी के लिए परसीद है 37. राजस्तान का राज्य पक्षी गोडावन 38. राजस्तान का राज्य पक्षी गोडावन को राज्य पक्षी का दरजा कब दिया गया तो दोस्तो राजस्तान का राज्य पक्षी गोडावन है इसे राज्य पक्षी का दरजा दिया गया था 21 मई 1922 को ये डेट याद रखना दोस्तो ये भी पूछी गई है 21 माई 1982 को गुडावन को रजय पक्ची गोसिते किया गया था यह देश का दोस्तों सबसे अधिक दुरलब लुप्त पर है यानि कि लुप्त होने की कगार पर स्थित पक्ची है तो आपको यह द्या रखने गुडावन का विज्यानिक नाम है गुडावन का विज्यानिक नाम है तो दोस्तों गुडावन का विज्यानिक नाम है कोरियोटिस नाइगरी सेप यानि इसका एउप्चन रएट हो जाएगा अगला कोस्चन है मालमोरडी, सोहन चेडिया, गुंदन मेर, ग्रेट इंडियन बस्टरड, उकना यह किस पक्ची के अन्य नाम है तो दोस्तों इसका एउप्चन रएट हो जाएग गुडावन यानि कि एउप्चन इसका रएट है दोस्तों यह कोस्चन पूछेगे है कि ग्रेट इंडियन बस्टरड किस पक्ची को कहते हैं प्रतयों इन्डियन बस्टरड किस पक्ची कुई है तो आपको द्यां रखना है गुडावन को 41 कुश्चन का मुख्यबोजन है यह भी बारएट उप्चन फीज़िए तो आपको याद रखना है ुडावन का मुख्यबोजन है तारा मिरा सूरसिन बारा में एवं स्वुखलिय अजमेर में यह पया जता है इसका जो मुखे बोजन है वो तरहमीर है दोस्तो और गुडावन पक्ची अपने अंडु के लिए जमीन पर ही गोसना बन था है स्ब्सक्राइबर कोरुमें का दरजञा दिया गया था 1948 इसमें में यानि कि इसका एउस्फना रिप T. ये कुष्ट् just वि दोस्तो बेक्ट सी डिस एक्जाम में पुछ गया था कि कि राजस्तान का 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 राज किस राग में माणराग में अगर रॉड़ास्तान का राज्यागीट क्षिरप्तम किस ने गया राज्जा का वंगरनिते एक सी स्पस्ट क के रिमत बहुत को सी मिनेदा घ्रलिक ठालिक पत्थाई है 47 question है राजस्तान के रज्य कवी है तो दोस्तो राजस्तान के रज्य कवी है सुर्यमल मिसरन यानि कि इसका A option राइट होजगा 48 question है राजस्तान दिवस कब मनाया जाता है दोस्तो यहां पर ध्यान देना राजस्तान दिवस मनाया जाता है 30 मार्च को लेकिन राजस्तान स्टापना दिवस मनाय जाता है दोस्तों 1 नुमंबर को 1 नुमंबर 1956 को राजस्तान के जो साथ एकी करण के चरण है वो पूरे होते हैं इसी करण 1 नुमंबर को राजस्तान स्टापना दिवस मनाय जाता है लेकिन राजस्तान दिवस अलग है यह 30 मर्च को मनाय जाता है क्योंकि इस दिन अधिकास राजस्तान का निर्वान हो गया था लेकिन पूरा जो राजस्तान की स्थापना होती है वो 1 नमबर उनिरिसोचपन की होती है और इसी कारण एक नमबर को राजस्तान स्थापना दिवसे मनाया जाते हैं तो आपको ये ध्यान रखना है दोस्तों, कन्फूज नहीं होना है क्योंकि ऐसे कोस्चन बार-बार इसलिए पूछे जाते हैं क्योंकि इन में स्टूडन्स कन्फूज हो जाते हैं पचास्मा कोस्चन है, बोजा डोने के लिए उंट की कौन सी नसल परसीद है तो आपको याद रखना है गोममठ यानि कि इसका ए उप्सन राइट हो जाएगा पचास्मा कोस्चन आपके सामने, राजस्तान के कौन सी जिले में सरवाधिक उंट पाए जाते हैं दोस्तों, बारत के 70% उंट राजस्तान राज्ये में पाए जाते हैं और राजस्तान में जो उंट 19 मीं पसुगना के उनसार 3.25 लाख जन संग्याए, उंटों के जन संग्याए कितनी है, 3.25 लाख दोस्तों, उंटों से समंदीत एक में पुर्ण कोस्टिन ये भी है कि केंद्रिये उंट परजनन के अंदर का स्तीत है, ध्यान देना है दोस्तों, केंद्रिये उंट परजनन के अंदर दोस्तों आपको याद रखने According के अंधर के अंधर घोड़ी बीड में जोड़बीड बीकानेर के अंधर के स्तापना कफ इन्धर करसे गई थी ये वी कुष स्वên पूछ है तो आपको दियार रखने पांच जुलाई которого 54 को 5 जुलाई 1984 को केंदर ये उंठ परजनन केंदर जोड़ बीड की स्तापना की गई थी तो आपको ये द्यां रखने है और दोस्तों उंठों में एक रोग बहे जाता है जिसका नाम है सर्रा रोग जिसके कारण उंठों की मर्तियूं भी बहुत हुई थी तो सर्रा रोग किसे समझ दीता है तो उंठों से समझ दीता है ये भी आपको ध्यां रखने है तो दोस्तों अब बात करते हैं जो कोस्चन आप से पूछा गया था प्रेक्टिस कोस्चन model paper के अंतरगत आप से पूछा गया था वो question था कि जन संक्या की दरिष्टी से राजस्तान का देश में स्तान है तो दोस्तो राजस्तान का देश में स्तान है सात्मा यानि कि इसका A option राइड था आज का question दोस्तो जिसका जवाब आपको इस वीडियो के comment box में देना है question आपके सामने है दोस्तो राजस्तान के कौन से जिले में नियूंतम उंट पाए जाते है नियूंतम मतलब सबसे कम उंट राजस्तान के कौन से जिले में पाए जाते है A option आप परतापगड दौलपुर करोली दोस्ता तो दोस्तो इस question का जवाब आपको इस वीडियो के comment box में देना है उमीद करते हैं दोस्तो आपको ये वीडियो अच्छा लगया होगा अगर अच्छा लगया तो please इस वीडियो को कीजिए like और अपने मित्रों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए share धन्यवाद दोस्तो मिलते हैं नेश्ट वीडियो में तब तक के लिए जाहिंद वंदे मातराम